हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको Jalamb Junction के बारे में पूरी जानकारी बताएंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मेरा नाम है Ankur and welcome to my YouTube channel unusual stuff. जो Jalamb Junction है ये बुल्ढाना महाराष्ट्र में पड़ता है। इसका जो स्टेशन कोड है वो है जे एम। ये भुसावल डिवीज़न के अंदर आता है और इस स्टेशन का जो जोन है वो है सेंट्रल रेलवे। इस जंक्शन में टोटल चार प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे 26 ट्रेनें हॉल्ट होती हैं। यहाँ पे चार ट्रेनें ओरिजिनेट और चार ट्रेनें यहाँ पे टर्मिनेट होती हैं। इस जंक्शन पे आपको हर एक टाइप की बेसिक फैसिलिटी मिल जाएगी, जैसे कि parking, ticket counter, waiting room for sleeper. Station के अंदर आपको टी स्टॉल और स्टेशन के बाहर आपको टैक्सी और ऑटो की फैसिलिटी अवेलेबल है। इसका जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है। जो नियरेस्ट एयरपोर्ट पड़ता है वो है अकोला एयरपोर्ट, जो कि यहाँ से 55 किलोमीटर की दूरी पे है। और स्टेशन के बाहर आपको बहुत सारे लॉज मिल जाएंगे जहाँ पे आप रुक सकते हैं। तो चलिए आप जानते हैं कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट Jalamb Junction के बारे में। तो इससे पहले अगर आपको लगता है कि मैं और कोई स्टेशन पे वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मेरे मिशन, जिसमें मैं इंडिया का हर एक स्टेशन कवर करना चाहता हूं, इसमें मोटिवेट करें। तो Jalamb Junction है ये इसको तो Jalamb Junction है इसको 1867 में बनाया गया था, जिसको इलेक्ट्रीफाइड किया गया था 1989 और 90 के बीच में। इसमें डेली लगभग 500 से 1000 पैसेंजर्स ट्रैवल करते हैं और ये भुसावल अकोला लाइन के बीच में पड़ता है। ये एक जंक्शन है जिसकी जो कैटेगरी है वो है एन एस जी सिक्स या कैटेगरी ई का माना जाता है। जो मेजर ट्रेनें स्टेशन पर रुकती है गुजरती है वो है Maharashtra express, Ahmedabad Howrah express, Shalimar express और पैसेंजर ट्रेनें जो नागपुर और भुसावल के बीच में चलती हैं। जो Jalamb Junction है ये बेसिकली यहाँ पे लोगों का जो मेन ऑक्यूपेशन है वो है एग्रीकल्चर। तो आज इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।